Guys, welcome to channel the CMA academy. और आज हम बात करने वाले हैं GRATUITY ACT 1972 के बारे में। ये कॉन्सेप्ट जो हम पढ़ने वाले हैं बहुत इंपॉर्टेंट है, चैप्टर बहुत इंपॉर्टेंट है, जो कि एग्ज़ाम पर्पज़ के लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट ही होगा। अगर इंपॉर्टेंट चैप्टर तो एग्ज़ाम पर्पज़ के लिए भी इंपॉर्टेंट होगा। तो चलिए हम शुरू करते हैं GRATUITY ACT 1972 के बारे में कि GRATUITY ACT 1972 क्या कहता है। पहले ग्रेचुटी के बारे में जानते हैं, ग्रेचुटी कहाँ कहाँ अप्लीकेबल होता है, इसकी अप्लीकेबिलिटी क्या क्या है, ग्रेचुटी की एप्लीकेबिलिटी क्या क्या है ये जानते हैं। Gratuity is the payment made by employer to the employee at the time of termination of his service. Gratuity कब मिलता है? जब एक ग्रेचुटी कब मिलता है? जब एम्प्लॉय का टर्मिनेशन होता है सर्विस से, मतलब वो जब वो अपनी जो जॉब है वो छोड़ देता है तब जाके ग्रेचुटी रिसीव होती है। तो कौन ग्रेचुटी पे करता है? ग्रेचुटी पे करता है हमारा एम्प्लॉयर एम्प्लॉय को at the time of termination of service में। ग्रेचुटी कब पे की जाती है? जब टर्मिनेशन होता है एम्प्लॉय का। जब टर्मिनेशन होता है एम्प्लॉय का तब ग्रेचुटी रिसीव होती है, ठीक है, रिसीव होती है। और कौन पे करता है? पेमेंट हो, करता है एम्प्लॉयर, एम्प्लॉयर पेमेंट करता है ये ग्रेचुटी का, ठीक है। तो ग्रेचुटी क्या होती है? जब एम्प्लॉय टर्मिनेट होता है अपने सर्विस से तो उसे ग्रेचुटी रिसीव होती है। ग्रेचुटी कौन पे करता है? ग्रेचुटी एम्प्लॉयर पे करता है, ठीक है। आगे बढ़े। It applicable whole of India including Jammu and Kashmir. ये जो है ये इंडिया के साथ साथ जम्मू एंड कश्मीर में भी लगता है। ये जो है इंडिया के साथ साथ जम्मू एंड कश्मीर में भी लगता है, ठीक है। क्या लगता है? Gratuity act. Objective of the the act is to provide old age retirement social security. ये एक्ट का ऑब्जेक्टिव क्या है? हर एक्ट का एक अपना ऑब्जेक्टिव होता है। तो इस एक्ट का ऑब्जेक्टिव क्या है? इस एक्ट का ऑब्जेक्टिव है कि जो व्यक्ति ओल्ड एज हो जाते हैं, ओल्ड मतलब रिटायरमेंट जब डेट आती है 58 ईयर, मेनली लोग 58 में या फिर 60 में रिटायर हो जाते हैं, रिटायर हो जाते हैं तो उनको ये मिलता है। लोग 58 या 68 में, 60 में रिटायर हो जाते हैं तो उनको ये मिलता है। क्या मिलता है? ग्रेचुटी। तो ये किसके लिए है? जो old age retirement social security के लिए ये इनको मिलता है। ये 58 ईयर्स के हों या 60 ईयर्स के हों उनको ये मिलता है, ठीक है, ग्रेचुटी मिलती है उनको। अब कहाँ देखते हैं कि ये इसकी एप्लीकेबिलिटी क्या क्या है, ये एप्लीकेबल कहाँ कहाँ होता है। ये एप्लीकेबल होता है फैक्ट्री में, फैक्ट्री से मतलब हम जानते हैं जो फैक्ट्री वहाँ जहाँ पे दस से दस से ज़्यादा लोग रहते हैं या बीस या बीस से ज़्यादा लोग रहते हैं। दस में क्या है, दस में कंडीशन ये है कि अगर दस या दस से ज़्यादा व्यक्ति हैं तो वहाँ पे विथ एड ऑफ पावर होना चाहिए, पावर का यूज होना चाहिए। पावर मतलब कोई मशीन का यूज होना चाहिए वहाँ पे, ठीक है। बीस या बीस से ज़्यादा व्यक्ति हैं तो वहाँ पे किसी भी एक दिन पिछले, पिछले बारह महीने में, तो उससे क्या होगा कि वहाँ पे without, without the aid of power, मतलब वहाँ पे कोई भी पावर का यूज नहीं होना चाहिए, मतलब किसी भी प्रकार की मशीनरी का यूज नहीं हो रहा हो तो वहाँ पे भी ये अप्लीकेबल होता है। पहले क्या होता है फैक्ट्री का मतलब कि जहाँ पे दस या दस से ज़्यादा व्यक्ति हैं वहाँ पे without with aid the power, power का यूज़ हो रहा है किसी भी एक दिन प्रीसीडिंग ट्वेल्व मंथ, पिछले बारह महीने में किसी भी एक दिन अगर दस या दस से व्यक्ति ज़्यादा हैं with the aid of power तो वहाँ पे फैक्ट्री है, वो फैक्ट्री माना जाता है, ठीक है। ऐसे बीस या बीस से ज़्यादा व्यक्ति हैं without the aid of power किसी भी एक दिन पिछले बारह महीने में तो भी फैक्ट्री माना जाता है, ठीक। तो ऐसे ये है, ये फैक्ट्री पे अप्लीकेबल होता है। माइंस, खदान में, ऑयल फील्ड, तेल के, तेल के पास, plantation, port, railway, shop establishment, और क्या क्या है, any other establishment notified by central government. जो सेंट्रल गवर्नमेंट नोटिफाइड कर दे कोई भी इंस्टैब्लिशमेंट, वो, वो भी एक GRATUITY ACT में शामिल हो जाएंगी, ठीक है। आगे बढ़ें, अब आते हैं कि पेमेंट ऑफ GRATUITY ACT क्या होती है। पेमेंट ऑफ GRATUITY ACT क्या होती है? Gratuity is a payable on termination of employment. जब एम्प्लॉय अपने टर्मिनेट हो जाता है अपने एम्प्लॉ अपने सर्विस से, तब ये प्रोवाइड किया जाता है। प्रोवाइडेड एम्प्लॉय हैज़ रेंडर्ड, कैसे? Continuous service for a minimum five year. कोई भी एम्प्लॉय अगर लगातार पाँच साल काम करा है तो वो पाँच साल कंटिन्यूस सर्विस किया है तो वो उसको ग्रेचुटी मिलना पक्का, उसे ग्रेचुटी मिल जाएगा, उसे ग्रेचुटी मिल जाएगा। अगर किसी एम्प्लॉय ने पाँच साल काम किया है तो उसे ग्रेचुटी मिल जाएगा, ठीक है। The completion of continuous service five years shall not be necessary where the termination of the employment of any employee is due to death or disablement. मा-, मतलब ये है कि ज़रूरी नहीं है कि पाँच साल पूरे हों, ज़रूरी नहीं है कि पाँच साल पूरे हों। अगर टर्मिनेशन के टाइम पे अगर किसी व्यक्ति की उससे पहले ही डेथ या डिसेबलमेंट हो जाता है, और किसी एम्प्लॉय की व्यक्ति, सॉरी व्यक्ति नहीं, किसी एम्प्लॉय की, अगर किसी एम्प्लॉय की टर्मिनेशन के दौरान या उससे पहले डेथ हो जाता है या डिसेबलमेंट हो जाता है तो वो भी ग्रेचुटी मिलना उसे पक्का है, क्योंकि इस एक्ट में ये डिफाइन किया गया है कि अगर किसी व्यक्ति डिसेबलमेंट हो गया, कोई एम्प्लॉय या कोई एम्प्लॉय की डेथ हो गई, तो उसे पाँच साल का जो क्राइटेरिया है वो ज़रूरी नहीं है, उसे तभी ग्रेचुटी मिलेगा, ऐसा ये पॉइंट कहता है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। Gratuity is a calculate on the basis of service. Gratuity कब कैलकुलेट की जाती है, कैसे कैलकुलेट की जाती है कि जो तुम्हारी सर्विस है उसके बेसिस पे ये कैलकुलेट की जाती है। For every completed year और part in excess of six month at the rate of fifteen days days और लास्ट वेजेस ड्रॉन। इसका मतलब क्या है कि जो सर्विस है, जो ग्रेचुटी है, वो कैसे कैलकुलेट की जाएगी तुम्हारे सर्विस बेसिस पे। और अगर तुम छः महीने या उसे एक दिन भी छः महीने से ज़्यादा अगर तुम काम करते हो तो उसे पूरा कम्प्लीटली एक साल माना जाएगा। ठीक है, और कैसे कैलकुलेट करेंगे तो फिफ्टीन डेज और लास्ट डेट जो तुमने विड्रॉ की थी सैलरी वो तुम्हारी ली जाएगी। और ये है हमारा ग्रेचुटी का फॉर्मूला। क्या फॉर्मूला है कि फिफ्टीन अपॉन में ट्वेंटी सिक्स, ठीक है, फिफ्टीन अपॉन में छब्बीस दिन क्यों लिखा गया है, क्योंकि हर एक महीने में चार संडे होते हैं, जो चार संडे की हमारी छुट्टी होती है, इसलिए छब्बीस दिन इनटू लास्ट सैलरी जो तुमने ड्रॉन की थी वो, ठीक है। इसके आगे कंटिन्यू करता हूँ, एक मिनट में मैं ब्लैक से लिखता हूँ, ज़्यादा दिखेगा आपको। पहले फिफ्टीन अपॉन में twenty six into last drawn salary, ठीक है। उसके बाद क्या है, लास्ट ड्रॉन सैलरी के बाद इसमें बोला है अगर तुमने छः महीने से ज़्यादा एक्सेस मल्टीप्लाई होगा यहाँ पे ब्रैकेट में एक्सेस ऑफ सिक्स मंथ, तो उसे हम मान लेंगे is equal to one year. जैसे अभी एग्जांपल करके दिखाता हूँ मैं, मान लो कि पंद्रह क्या निकाले, कैसे निकालेंगे ग्रेचुटी, पंद्रह अपॉन में twenty six into last drawn salary, जो तुम्हारी लास्ट ड्रॉन सैलरी होगी वो। उसके बाद क्या बोलता है, अगर तुम्हारा छः महीने से ज़्यादा अगर तुमने जॉब किया है, छः महीने से ज़्यादा, तो तुमने उसे, तो तुम्हें वो एक साल माना जाएगा। मान लो कैसे एक साल माना जाएगा कि मैंने किया है छः महीने दस दिन, छः महीने दस दिन मैंने जॉब किया है, मुझे सैलरी विड्रॉ करनी है, तो छः महीने दस दिन मैंने जॉब किया है, तो तुम्हारा एक साल नहीं माना जाएगा। छः महीने सोलह दिन जॉब किया है तो तुम्हारा एक साल माना जाएगा। छः महीने पंद्रह दिन जॉब किया है, एक साल माना जाएगा। मतलब उसकी मैक्सिमम जो क्राइटेरिया है कि छः महीने पंद्रह दिन होना चाहिए और उसे अबव होना चाहिए। अगर ये है तुम्हारा एक साल माना जाएगा। ठीक है, समझ गए।
ये पॉइंट कहता है ये, ठीक। जो ये बोल रहा है कि जो सिक्स मंथ है इसको हम बोल सकते हैं C Y S, completed year of service, C Y S completed year of service. जो इतने पॉइंट को मैंने ब्लैक मार्क किया है इसको हम बोल सकते हैं C Y S, completed year of service. ठीक है, आगे बढ़ते हैं। आगे क्या है, ग्रेचुटी में और क्या क्या आता है। In case of piece rate employ, अगर कोई पीस रेट एम्प्लॉय है या daily wages shall be computed on the average of total, total wages received by him a period of three month immediately preceding the termination of his employment. अगर कोई पीस रेट एम्प्लॉय है या डेली वेजेस एम्प्लॉय है तो उसे हम एवरेज ऑफ टोटल वेजेस निकालेंगे, जो उसने टोटल वेजेस रिसीव किया उसका एवरेज निकालेंगे of three month immediately preceding the termination. Termination के जस्ट पहले जो तीन महीने उसने सैलरी निकाली होगी उसके हम एवरेज लेंगे। जब वो एम्प्लॉयमेंट से अपना टर्मिनेट हो रहा होगा, जब वो अपना एम्प्लॉयमेंट से टर्मिनेट हो रहा होगा, जस्ट उसके प्रीसीडिंग, जब उसके प्रीसीडिंग तीन मंथ, तीन महीने का हम एवरेज निकालेंगे और उसका हम वही करेंगे जो हम उसमें पहले भी किया था, पीस रेटेड एम्प्लॉय के लिए या डेली वेजेस एम्प्लॉय के लिए, चाहे वो डेली वेजेस एम्प्लॉय हो, ठीक है, चाहे वो डेली वेजेस एम्प्लॉय हो या वो पीस रेट एम्प्लॉय हो, टर्मिनेशन के ठीक तीन महीने पहले ही, इवन तीन महीने पहले ही उसका हम जो एवरेज, टोटल एवरेज होगा वेजेस का हम निकालेंगे, तीन महीने पहले ही जिसका टोटल वेजेस होगा वो हम निकालेंगे। ठीक है, वो हो जाएगा पीस रेट एम्प्लॉय के लिए और या डेली वेजेस के लिए, ये उनकी ग्रेचुटी निकल जाएगी। Wages paid for any over time work shall not be included. अगर कोई वेजेस है जो वर्कर है, कोई वर्कर है जो ओवर टाइम भी कर रहा है और उसका वेजेस मिल रहा है उसको, उसको वो वेजेस दे रहा है, कौन दे रहा है, एम्प्लॉयर, तो हम ना ग्रेचुटी में इसको हम ऐड नहीं करेंगे, ग्रेचुटी में हम इसको ऐड नहीं करेंगे। ठीक है, ये वाला पॉइंट कह रहा है ये। अब आते हैं कि आगे क्या है। मान लो कोई सीजनल एम्प्लॉय हुआ तो क्या होगा, कोई सीजनल एम्प्लॉय होगा तो क्या कहेंगे उसको हम, कोई सीजनल एम्प्लॉय हुआ, in case of employ an employ employed in a seasonal, seasonal employ हुआ तो उसे हम क्या कहेंगे, और employer shall pay the gratuity at the rate of seven days wages for each season. क्या बोल रहा है, कोई सीजनल एम्प्लॉय हुआ, सीजनल एम्प्लॉय से मतलब क्या है, जो सीजन वाइज में आते हैं। सीजन वाइज से मतलब क्या है कि ऐसा व्यक्ति, ऐसा एम्प्लॉय जो सिर्फ सीजन में काम करता है। जैसे कि एग्जांपल आइसक्रीम वाला, आइसक्रीम क्या होता है, वो सिर्फ सीज़न में आता है, गर्मियों के टाइम पे आता है, हॉलीडे के टाइम पे आता है, जब गर्मी छुट्टियां पड़ती हैं तभी आता है वो। मतलब वो आता है अपना मई, मार्च या मई से आता है, मई जून और जुलाई और मे बी अगस्त तक ले जाओ, तो मई जून जुलाई अगस्त तक ले जाओगे तो यहाँ पे जो चार महीने सीज़न उसके हैं, मई जून जुलाई अगस्त, जो चार महीने हैं जो सीज़न है इसका, तो इस हिसाब से इसको वेजेस मिलता है। वेजेस कैसे मिलेगा इनको? पहले इनको जो पे करता है वो एम्प्लॉयर पे करता है ग्रेचुटी, और इनका रेट है सेवन डेज़ के हिसाब से निकलेगा for each season, seven days के हिसाब से निकलेगा। पहले जो था वो फिफ्टीन अपॉन में ट्वेंटी सिक्स था, ठीक है। इसमें क्या है कि ग्रेचुटी कैसे पे करेगा, wages into completed year of service, completed year of service into seven upon में सीजन, जितने सीजन के लिए वो हैं उतने के लिए से ये मल्टीप्लाई हो जाएगा, ठीक है। पहले में जो था, जो पहला वाला ग्रेचुटी था उसमें फिफ्टीन करते थे, तो यहाँ पे फिफ्टीन ना करके यहाँ पे हम करेंगे सेवन अपॉन में जितने सीजन के लिए वो आएगा, वो सीजन के लिए जितना वो आएगा उतने का हम करेंगे, ठीक है। यहाँ पे ये होगा। ये सीजनल एम्प्लॉय के लिए था, किसके लिए था? सीजनल एम्प्लॉय के लिए था, सीजनल एम्प्लॉय, और उनको सेवन डेज के हिसाब से ये मिलेगा। चलो आगे बढ़ते हैं। अगर amount of gratuity payable to an employee shall not exceed twenty twenty thousand wages as per section four clause three. ऐसे एम्प्लॉय को हमें वेजेस देना है जिनकी सैलरी, जिनकी वेजेस जो है वो बीस हज़ार से ज़्यादा ना हो, बीस हज़ार से ज़्यादा ना हो, उनको ये मिलेगा। क्या? ये जो सीजनल वाला, जो सीजनल वाला है इनको मिलेगा ये, जिनकी जिनकी वेजेस बीस हज़ार से ज़्यादा ना हो उनको ये मिलेगा। अगर किसी की वेजेस बीस हज़ार से ज़्यादा है तो इनको ये सब नहीं मिलेगा, इनको ये सब नहीं मिलेगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। आगे क्या है ग्रेचुटी का मैक्सिमम लिमिट जो है, maximum amount of gratuity allowed under act. इस एक्ट में जो मैक्सिमम लिमिट है ग्रेचुटी का, पहले दस लाख था, अब बीस लाख रुपया हो गया। मैंने अमेंडमेंट की वीडियो जो लॉ की है वो डाल दी है, लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, आप जाके देख सकते हैं। जो मैक्सिमम लिमिट जो थी पहले वो दस लाख थी, अब वो उससे हटा के बीस लाख रुपए कर दी गई है। पहले दस लाख रुपए थी, अब उसे हटा के बीस लाख रुपए कर दी गई है, ठीक है। अमेंडमेंट की वीडियो मैंने डाल दी है, आप जाके वहाँ पे देख सकते हैं।
अब क्या बोलता है आगे कि nothing in this season, sorry, nothing in this section shall affect the right of an employee to receive better term of gratuity under any award or agreement of contract with the employer, section 4 clause 5. इस सेक्शन में कोई ऐसा राइट इफेक्ट नहीं करता कि एम्प्लॉय को कि टर्म्स ऑफ ग्रेचुटी उसको मिले किसी अवार्ड के या एग्रीमेंट या कॉन्ट्रैक्ट के बेसिस पे, ठीक है। The right of receiving the gratuity by employee is a statutory right. जो एम्प्लॉय को ग्रेचुटी रिसीव होती है, जो एम्प्लॉय को ग्रेचुटी रिसीव होती है उसका राइट है, स्टैट्यूटरी राइट है उसके पास कि वो ग्रेचुटी रिसीव करे। अगर कोई एम्प्लॉयर, सॉरी, कोई अगर एम्प्लॉय 5 साल किसी सर्विस में काम किया हो, 5 साल, तो उसे ग्रेचुटी मिलना पक्का है। आगे बढ़ते हैं। अब वेजेस का मतलब क्या है? वेजेस का मतलब, wages include dearness allowance, DA इसमें इंक्लूड है। जो है बच्चे इनकम टैक्स पढ़ चुके हैं या इनकम टैक्स पढ़ रहे हैं, सैलरी अगर आपने पढ़ लिया है तो यहाँ पे ये डीए बताया गया, डियरनेस अलाउंसेस, डीए ऐड होगा। वेजेस में क्या इंक्लूड नहीं होगा? Bonus, commission, house rent allowances. जिन्होंने सैलरी चैप्टर पढ़ लिया है अच्छे से उनको पता होगा कि ये हाउस रेंट अलाउंसेस क्या होती है। हाउस रेंट अलाउंसेस जिन्होंने नहीं पढ़ा उनको मैं बताता हूँ मैं। हाउस रेंट अलाउंसेस का मतलब ये है कि जो एम्प्लॉयर हो तुम्हें ना घर रेंट पे कर रहा है, वो तुम्हें अपना रेंट पे कर रहा है, तो उसे हम बोलते हैं हाउस रेंट अलाउंसेस। ये अलाउंसेस है, हमें एम्प्लॉयर पे करता है अपने एम्प्लॉय को, एम्प्लॉयर जो पे करता है वो अपने एम्प्लॉय को पे करता है हाउस रेंट अलाउंसेस, ठीक है। Over time wages and any other allowances, वो इसमें इनमें ये सब इंक्लूड नहीं किया जाएगा। ये सब जो चीज़ें हैं इसमें इंक्लूड नहीं किया जाएगा। किसमें? इनमें, इनमें ये सब इंक्लूड नहीं किया जाएगा। ये जो सब चीज़ें इसमें इंक्लूड नहीं किया जाएगा। सिर्फ इसमें वेजेस में क्या इंक्लूड होगा? वेजेस में प्लस डीए, ये दो चीज़ इंक्लूड होगा और हमारा वेजेस आ जाएगा। आज का ये हमारा लास्ट पॉइंट है। नेक्स्ट हम अपना नेक्स्ट लेक्चर में हम इसे दूसरा इसको आगे हम फर्दर प्रोसेस करेंगे। पेमेंट ऑफ ग्रेचुटी क्या होता है? Gratuity is payable on, gratuity हम कब पे करते हैं? रेजिग्नेशन में। कोई व्यक्ति रजिस्ट्रेशन, कोई एम्प्लॉय रेजिग्नेट कर दिया, आपने रिजाइन कर दिया, रिटायरमेंट पे, डेथ पे या डिसेबिलिटी पे, कब पे करते हैं? रेजिग्नेशन दे दिया, रिटायरमेंट ले लिया, डेथ हो गई उस बेचारे की, एम्प्लॉय बेचारे ही बोलेंगे, डिसेबल्ड हो गया बेचारा, या फिर सुपर एनुएशन हो गया। अगर इन पांचों में से कोई भी चीज़ हो गया उसके साथ तो उसे ग्रेचुटी पे कर दी जाएगी, तो उसे ग्रेचुटी पे कर दी जाएगी। अगर इन पांचों में से, इन पांचों में से उसके साथ कुछ भी हो गया, तो उसे ग्रेचुटी पे कर दी जाएगी। ठीक है, ये कहलाता है ये ग्रेचुटी कब पे की जाती है। ठीक, आगे जो एग्जम्पशन है वो हम अपने नेक्स्ट लेक्चर में पढ़ेंगे। तो आज के लिए इतना ही, बाकी हम मिलते हैं कल। Thank you so much.